तो चलिए बच्चों, आइए आपका पुनः स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पे। और आज का हमारा आवेदन पत्र या एप्लीकेशन जो है वह है थ्री डैश लीव के लिए। मान लीजिए आपकी कभी तबीयत ख़राब हो जाए या आपको कुछ काम आ जाए, आप कहीं जाना चाहते हैं और आपको छुट्टी की आवश्यकता है, तो आप कैसे इंग्लिश में थ्री डैश लीव के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको अधिकतम दिन चाहिए तो आप अधिक दिन के लिए भी कर सकते हैं, अगर आपको कम दिन चाहिए तो आप कम भी दिन के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो हम लोग आज जानने वाले हैं कि आप कैसे एप्लीकेशन लिख सकते हैं प्रिंसिपल या हेडमास्टर को, तो वो आज हम संपूर्ण प्रक्रिया जानने वाले हैं। और यह जो हमने लिया है आपके लिए एप्लीकेशन, वो बहुत ही सरल शब्दों में लिया है, जो बहुत ही आपके लिए यूज़फुल है, कारगर है, जो आप आसानी से याद भी कर सकते हैं। बहुत ही इजी तरीका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कहाँ से शुरुआत करते हैं, टू। हम लोग हिंदी में यहाँ क्या लिखते हैं, सेवा में, या क्या लिखते हैं, प्रति। हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। फिर द प्रिंसिपल, हम यहाँ पर प्रधान पाठक महोदय जी लिखते हैं, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, या यहाँ पर हम प्रचार महोदय लिखते हैं, हम यहाँ क्या लिखेंगे, द प्रिंसिपल, मतलब टू द प्रिंसिपल. फिर आगे देखिए, फिर आगे क्या है, फिर आगे हम हमारे स्कूल का नाम लिखते हैं, गवर्नमेंट बॉयज़ या girls H S school Bhopal Madhya Pradesh. आपका जो भी स्कूल का नाम है वो यहाँ पर आएगा। इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर स्कूल का नाम लिखना है। जैसे ही आपका स्कूल का नाम आ जाए, आप सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट में क्या लिखेंगे, एप्लीकेशन फॉर लीव। ये बहुत ही शॉर्ट हुआ। अगर आप इसको और बड़ा लिखना चाहते हैं तो आप क्या लिखेंगे, एप्लीकेशन फॉर, यहाँ पर लिखना आपको, आपको यहाँ पर क्या लिखना है, थ्री डैश लीव। क्या लिखना है आपको, यहाँ पर लिखना है आपको थ्री डैश थ्री डैश, बस इतना लिखना है आपको। और ये लीव पहले से लिखा हुआ है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो application for three dash leave. तो चलिए फिर आगे देखते हैं, विषय क्या हो गया हमारा, application for three days leave. इसका अनुवाद क्या हो जाएगा हिंदी में, एप्लीकेशन फॉर लीव मतलब छुट्टी के लिए आवेदन पत्र। अगर हम यहाँ पर दिन को जोड़ देते हैं तो वह हमारा हो जाएगा छुट्टी के लिए तीन दिन का आवेदन पत्र। फिर देखिए रिस्पेक्टेड सर या मैडम। अब मान लीजिए आपके स्कूल में प्रचार मैडम हो तो आप मैडम लिखिए, सर हो तो सर लिखिए। फिर आगे देखिए आई बैक टू, यहाँ पर थोड़ा मिस हो गया है, से, आई बैक टू से या स्टेट भी लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है। I beg to say that I am, sorry, I beg to say that I have been suffering from malaria. क्या कहना चाह रहे हैं कि वह किस बीमारी से पीड़ित है, मलेरिया बीमारी से। सिंस कब से, मंडे से, कब से, सोमवार से। फिर आगे लिखेंगे हम लोग the doctor, the doctor has advice, doctor ने एडवाइस दी है, मी मतलब मुझे, टू टेक रेस्ट, आराम करने, फॉर थ्री डेज, कितने दिन के लिए, तीन दिन के लिए। फिर आगे क्या है, so I will not be able to attend the school, इस कारण मैं शाला आने में असमर्थ हूं। हम हिंदी में लिखते हैं ना, वैसे यहां पर इंग्लिश में लिखा I will not be able to attend the school. फिर क्या है, फिर है kindly grant me three days leave. Kindly मतलब बहुत ही दयालुपूर्ण तरीके से आप विनम्र कर रहे हैं कि आप उन्हें, मतलब जो विद्यार्थी है उसे तीन दिन की छुट्टी देने की कृपा करें, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, फिर लिखेंगे थैंक यू, फिर यूअर ओबीडेंटली, फिर नेम, फिर क्लास और फिर डेट। इस प्रकार से आपको ये पूरा लिखना है। उम्मीद है बच्चों आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर आपको हमने क्या लिखने बोला है, एस ए वाई से लिखना है आपको, ठीक है। I beg to say that, ठीक है। उसी प्रकार अगर यहाँ पर आपको तीन दिन के लिए लिखना है तो यहाँ पर आप लिखेंगे थ्री डैश लीव। क्या लिखना है आपको, यहाँ पर थ्री लिखना है और फिर थोड़ा स्पेस देने के बाद आपको डैश लिखना है, ठीक है। समझ आ चुका होगा आपको कि आप एप्लीकेशन कैसे थ्री डैश लीव के लिए लिख सकते हैं। तो चलिए अब हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, जहां हम अगले आवेदन को लेके आएंगे आप लोगों के लिए, अगले एप्लीकेशन को। जब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर भी अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.